सबसे पहले यहाँ पे मैंने दो अंडों को एक बॉल में तोड़ लिया है, तो इसे अच्छी तरह से आपको फेंट लेना है। फेंटने के बाद इसमें हमें सारी सब्जियाँ मिलानी है। तो यहाँ पे मैंने बारीक कटे हुए प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर लिए है। तो आपके पास जो भी सब्जी है आप वो लीजिए, जो नहीं है उसे आप स्किप कर दें। अब इसमें हम सारे मसाले कर देंगे। अब इसमें हम आधी चम्मच अदरक हरी मिर्च की पेस्ट मिलाएंगे। इसी के साथ दो टेबलस्पून शेजवान चटनी मिलानी है, ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्च पाउडर मिलाएंगे और स्वाद के अनुसार नमक मिला देना है। बस अभी हम सब कुछ अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो ये जो सेंडविच है वो बिल्कुल आसान तरीके से बन जाएगी, बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इस प्रकार मिश्रण तैयार कर लेना है। तवे पे थोड़ा तेल डाल देंगे। गैस की आंच को यहाँ पर हम बिल्कुल धीमा रखेंगे। अभी जो तैयार किया मिश्रण है वो सारा डाल देंगे। तो यहाँ पे हम एक ऑमलेट तैयार कर रहे हैं और यहाँ पे आपको खास ध्यान रखना है, ये जो ऑमलेट है वो थोड़ी ठीक तैयार करनी है। तो पैन जो है वो आपको बड़ा नहीं लेना है, मीडियम साइज़ का पैन ले। जो मिश्रण है उसे तुरंत ही फैला लीजिए। अभी ये जो ऑमलेट है उसे बिल्कुल धीमी आंच पे हम अच्छे से पकने देंगे। इसे धीमी आंच पे पकाना ज़रूरी है। आप चाहो तो इसे ढक भी सकते हो। तो इसे मैंने ढक के एक साइड पे पका लिया है। अब इसे हम चेक करेंगे। जब ये एक साइड पक जाए तो बिल्कुल हल्के हाथों इसे हम पलट देंगे। तो इस प्रकार इसे पलट देना है। दूसरी बाजू भी इसे हम अच्छे से पका लेंगे। अब ये दूसरी बाजू भी पक गई है। तो इस प्रकार की ऑमलेट तैयार कर लेनी है। अब इसको हम चार टुकड़े में काट लेंगे। तो इस प्रकार ऑमलेट को काट लेना है। अभी हम इसमें से सेंडविच बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड की दो स्लाइस ली है। एक पे हम मक्खन लगा लेंगे और मक्खन भी अच्छी तरह से लगा लेना है। अभी दूसरी जो ब्रेड की स्लाइस है इसके ऊपर हम सेंडविच की जो हरी चटनी आती है वो लगाएंगे। इसकी रेसिपी मैंने पहले ही पोस्ट की है, तो वो आप ज़रूर देखिएगा। अभी हमने जिस पे मक्खन लगाया है उस पर हम शेजवान चटनी लगा लेंगे। तो ये भी हम अच्छे से लगाएंगे। अभी हमने जो ऑमलेट को काट के रखा था उसमें से दो पीस को हम इसके ऊपर रख देंगे। इसके बाद फिर से आपको एक ब्रेड की स्लाइस रखनी है और इसे हम ऑमलेट के ऊपर रख देंगे। तो यहाँ पे एक सेंडविच बनाने के लिए आपको तीन ब्रेड की स्लाइस चाहिए होगी और एक ऑमलेट में से आपकी दो सेंडविच बनेगी। अब इसके ऊपर हम कटी हुई सब्जियां रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर और प्याज लिए है, आप चाहो तो थोड़ा खीरा भी ले सकते हो। अब इसके ऊपर हम चीज़ डाल देंगे। यहाँ पे मैंने प्रोसेस चीज़ ली है। चीज़ डालने के बाद इसके ऊपर सेंडविच मसाला या चाट मसाला डाल देना है। अभी जो चटनी वाली ब्रेड स्लाइस है इसे हम ढक देंगे। ऊपर की ओर फिर से हमें मक्खन लगा लेना है। तो ऊपर और नीचे मक्खन लगाना बहुत ही ज़रूरी है, सेंडविच जो है एकदम करारी बनती है। अभी यहाँ पे मैंने ग्रिल तवा लिया है, आप चाहो तो रेगुलर तवे में भी इसे बना सकते हो या फिर जो सेंडविच मेकर आता है इसमें भी इसे बना सकते हो। ऊपर की ओर भी हम मक्खन लगा लेंगे। इसे इस प्रकार हम दबाते जाएंगे और सेंडविच को अच्छी तरह से ग्रिल कर लेंगे।
जब ये एक साइड ग्रिल हो जाए उसके बाद हल्के हाथों इसे हम पलट देंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया ग्रिल हो गई है। दूसरी बाजू भी हमें इसे ग्रिल कर लेना है। ये लीजिए, एकदम बढ़िया Schezwan Omelet sandwich तैयार है। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है।